गुरुदेव सुरेश रिमाली जी से मिलने के लिए संपर्क करें अठारा अप्रेल एहमदाबाद संपर्क करें 931-472-8165-982-902-6625 20 अप्रेल 24 वा 25 मई दिल्ली संपर्क करें 011-4004-3004 12 मई नागपुर संपर्क करें 937-107-3487-772-207-6953 27 मई नासिक संपर्क करें 937-059-0536-937-216-5949 21 अप्रेल पतना 22 अप्रेल दिहरादून 28 अप्रेल हैदराबाद 29 अप्रेल बंगलूरू 5 मई लखनव 6 मई आगरा 7 मई भोपाल 13 मई पूना 19 मई सूरत 20 मई बडोदा संपर्क करें 931-472-8165-982-902-6625 5 मेरे सभी प्रियशिष्यों, सादकों, राज के अमारे सभी नवीन प्रभूत तर्शकों शनी के बारे में शनी जैनती से जुड़े हुए जो की 15 मई 2018 को मनाई जाएगी वो सारी बातें बताने के लिए मैं आया हूँ जो आपके लिए जानना ज़रूरी है और उससे जानने के बाद मुझे पुरी उमीद है और विश्वास है कि आपकी सारी जिग्यासा है शानत होगी समझ्याओं का आपको समाधार मिलेगा जो मैंने श्लोक अभी बुला है अर्थार्थ उसका है कि धीरे धीरे मंद गती से चलने वाले ग्रह हैं शनी इसलिए कहते हैं शने शने चले जो शनी श्चर नीला है शरीड जिनका जो यम के अग्रज है देवी चाया और ग्रह राज सूरी के पुत्र हैं ऐसे शनी देव को हम बारं बार प्रणाम करते हैं इस साल 18 अप्रेल को शनी धनू राशी वह पूरवार शाड़ा नक्षत्र में 37 बचकर 17 मिनिट पर वक्री हो गए और 6 सितंबर को शाम को 4 बचकर 40 मिनिट पर ये वापस मारगी हो जाएंगे दिनांक दिनांक बतलब 15 बई मंगलवार शाम को 5 बचकर 17 मिनिट तक परत्ब जियस्ट क्रिष्ट पक्ष के अमावस्या रहे की इसलिए इस बार 15 मई को शनी जैंती मनाई जा रही है मैं आपको साधारान बाशा में समझा देता हूँ शनी हमारे कर्मों का फल देता है इसलिए उन्हें न्यायधीश कह जाता है कई बार इंसान कहता है कि मुझे याद नहीं है कि मैंने अपने इस जन्म में क्या गलत कर्म किया है लेकिन कई जन्मों का फल हम भोगते हैं उसमें ज्यादतर आपे खुश्या मिलती है कुछ समय के लिए गम भी बिलता है जैसे एक माने बच्चे को आशिरवाद दिया कि बेटा तू डॉक्टर बनेगा मुझे खुश्य होगी इश्वर ने उसको डॉक्टर बनाए आशिरवाद दिया मां के आशिरवाद से अब वो बच्चा डॉक्टर बना तो उसके लिए पेशेंट भी तो बगवाद को बनाने ही पड़ेंगे कोई जज बनते हैं वकील बनते हैं पुलीस में जाते हैं उनके अबराद ही बनाने पड़ेंगे तरिश्टी चलेगी कैसे इसलिए हम सब को अपने अपने इस्से की तकलीफ है भगवान ने दिये हमें तकलीफ भी लिए तो किसी को खोशी भी मिली है इसी लिए शनी के लिए हमें उनके आराधना कर रही चाहिए जैसे मालीजे मेरा कोई दुश्वन है और मुझे पीडा पहुंचाने में लगा है मैं उसके हाथ जोड़तों भाई मुझे मा लग शनी यानि शनेश्चर देव बले ही एक मात्र दंड अधिकारी जज यानि न्यायतीश जेलर ही क्यों न हो इनके रंग रूप क्रोध तिरशी नजर से भय क्यों न लगता हो पर इन्हें भी संकट दुख और परिशानियों का सामना करना पड़ा है मर्यादा पूरुश ये माता के चरित्र पर लांचन लगा तो वही पत्री ने शराप देकर आजिवन नपुनसक रहने की सजा दे दी रावन के गदा प्रहार से इनका एक पैर तूड गया और लंगडे हो गए इसलिए ये न दोड सकते हैं और ना ही तेज चल सकते हैं इसलिए शने शने चले ज किसी को भी आबाद से बरबात कर देने वाले ऐसे देव पर क्या क्या हुजरी कौन से कस्ट सहे इनों ने इनके साथ कब क्या हुआ गजब हुआ आए जानते हैं ये शायद आपको पता नहीं होगा आम तोर पर शनी का नाम आते ही हम सब जो साधाने लोगे जिनको ज्यादा नोलेज देए हैं वो सहम जाते हैं घबरा जाते हैं परेशान हो जाते हैं और माते पर चिंता की लकिरे साफ दिखाई देती हैं ये सच है कि शनी क्रूर ग्रह है लेकिन ये धारणा असत्य है कि शनी केवल कस्ट ही देते हैं या सिर्फ दंडित करते हैं यदि शनी कस्ट द मेरा बात किसी को भी कोई कस्ट नहीं देते हैं जैसे जानवर वे तो र्यायधीश हैं जो वैक्ति जैसा कर्म करता है शनी उन्हें उसी कर्मों के अनुसार फल प्रतान करते हैं मैं यह जरूर मानता हूँ कि ऐसे दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कोई गलत कर्म नहीं किया लेकि जूटे लांचन को जैसे जेल में हो सकता था कि उनकी टांग या आतपैर तोड़कर भगवान उनको ऑस्पिटल बेज सकते थे लेकि उससे बहतर उनको जेल मे या पर जो भी हमारे टीचर होते थे वह हाथ उपर करके मेंच के आसपार खड़ा कर देते थे वह हमारा पनिश्वेड होता था आज क्या होता है एक आदमी गाजियाबास से दिल्ली आता है और रास्ते बर बस के अंदर हाथ उपर रखे वह चलता रहता है खड़ा भी है औ तो कई प्रकार के हम ऐसे दंड भोग रहे होते हैं जो हमें जेल जाने की जरूरत नहीं फिर भी इस दुनिया में भोग रहे हैं तो कही नगए हमारे ही अब कर्मों के फल है अशुब कर्म करने पर दंडित तो शुब कर्म करने पर निहाल कर देते हैं इसलिए कहा गया है कि शनी राखे संसार में हर पांड प्राने की खैर ना काहु से दोस्ती और ना काहु से बैर राजनिति क्यों का आपने देखा ही होगा कभी किसी को गाली देते हैं फिर किसी के दोस्त बन जाते हैं फिर पहले वाले को गाली देना शुरूर करते थे इमान धर्म तो है नहीं का आप जानते हैं इन सब चीज़ों को इसलिए राजिती में क्या का जाता है ना कोई पक्का दोस्त है ना कोई पक्का दुश्मन है सच बात तो यहाँ है कि शनी देव अत्यंत कुरोधी होते हुए भगवान शिव और भक्त अरुमान जी से भी अधिक दयालू और कृपालू है कृष्ट भक्त नेत्रहीन सूर्दास ने सची कहा था कि सूर्दास की काली कमरिया चड़े ना दूजो रंग यानि इसी संदर्व में शनी देव के प्रिय काले रंग की विशेष्टा और महत्व आमें देखना होगा सभी विद्वान समाननी न्याधीश तता वकील काले रंग का कोट पेंते हैं ताकि उस पर कभी भी अन्याय का रंग न चड़ पाए और संभाव तह इसी करण न्याय की प्रतिमा की आँखों पर पट्टी भी काले रंग की बंदी हुई हैं क्योंकि शनी देव स्वैम भी न्याय धीश देव हैं वह अन्याय अधर्मी पापी के साथ या पापी के लिए काले का पापी के लिए वो काल हैं तो धर्म प्रिय न् रंग भले ही काला क्यों न हो, परंतुर का दिल, दिल काला नहीं है. गुरुदेव सुरेश रिमाली जी से यूके और उरोप में मिलने के लिए संपर्क करें, 8th, 9th and 23rd June London, 10th June Birmingham, 11th June Leicester, for appointment, please call 0786-509-4276, 19th June Vienna, Austria, 17th June Frankfurt, Germany, 18th June Brazil, Belgium, 19th June Amsterdam, Netherlands, for appointment, please call 176-2477-2522.